हेलो दोस्तों, welcome back to our channel the cricket trader. देखो, इस वीडियो में मैं बात करूंगा telegram tipper पे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो चाहे वीडियो को लाइक और शेयर मत करो, लेकिन इसको देख के समझ लो कि एक्चुअल में मार्केट में हो क्या रहा है। देखो, ये मार्केट है पूरा बुकी से मार्केट शुरू है और पंटर के और tipper के इर्द गिर्द है मार्केट। अब आप अगर ये नहीं समझोगे ना कि ये पूरा खेल क्या चल रहा है, तब तक आप सबको सब कुछ क्लियर नहीं होगा। Because market में बहुत से नए पंटर भी आते हैं जिनको नहीं पता होता इन चीज़ों के बारे में। तो मैं वीडियो शुरू करता हूँ। देखो, पहले तो एक बात समझ लो मेरे भाई, एक मैच में आप सारा Loss cover करने की मत सोचो कभी भी। मेरे को पता है 99% पंटर यहाँ पे लॉस में है, तो उसको कवर करने की एक साथ मत सोचो। इसको भी पूरी ज़िंदगी का धंधा बना के चलोगे तब धीरे धीरे प्रॉफिट करोगे तब बनेगा। और ये जुआ कहीं जाने वाला नहीं है। आराम से पहले अपनी जॉब वगैरह करो, पहले एक इनकम सोर्स बनाओ, तब यहाँ पे सर्वाइव कर पाओगे। और धीरे धीरे जब यार छोटा छोटा बेट अमाउंट आप यूज़ करोगे, एक्सपीरियंस बनाओगे ना अपना कि एक्चुअल में चल क्या रहा है, 2-3 साल देखोगे तब इस चीज़ में पैसा कमाओगे। और tipper पे तो मतलब कभी भरोसा मत करना, इतना फ्रॉड चल रहा है टेलीग्राम पे भाई। देखो इस मैं देखो इसलिए इस फील्ड में आने से पहले इसके डार्क साइड बता देता हूँ बंदों को, तो वो जब तक आपको नहीं पता होगे ना, फैसिनेट होके आ जाओगे किसी फील्ड में, तो आप वहाँ से ऐसे पैसे नहीं बना पाओगे। सभी में हार्ड वर्किंग करना पड़ेगा आपको, चाहे कुछ भी कर लो। हाँ, पैसा बनेगा, बढ़िया बनेगा, लेकिन उसके लिए पहले मैच्योर होना पड़ेगा, सब कुछ सीखना भी पड़ेगा। और लॉस और प्रॉफिट का ये गेम है, उसके बीच में आपको पैसा बनाना है बस। अब अपने लालच को अगर कंट्रोल नहीं करोगे तो वो प्रॉफिट और लेस लॉस का जो गेम है वो ही ख़त्म हो जाएगा। और ये बात ध्यान रखना, अगर एक बार इस फील्ड में आपके पैसे चले गए ना भाई, तो वापस लेने के लिए बहुत तकलीफ़ होगी और, और पैसे की रिस्क भी होगी। ठीक है, अब देखो, ज़्यादातर पंटर है टेलीग्राम के चक्कर में, tipper के चक्कर में, और 90% tipper हैं जो फ्रॉड हैं। अब अच्छे tipper भी हैं कुछ, मैं ये नहीं बोल रहा अच्छे tipper नहीं है, लेकिन अच्छे tipper की आप ये क्या वो अच्छा tipper है या वो नहीं है, वो आपको समझना होगा खुद को। उसके, उसको, उसके लिए आपको मैं कुछ पॉइंट बता दूंगा जिसके बेस पे आप ये वेरीफाई कर लोगे कि ये tipper सही है या नहीं है। देखो, एक तो जो ये चैनल है ना, बड़े बड़े 1 मिलियन, 2 मिलियन, 10 लाख, 5 लाख, 4 लाख, जिनके 1 2 3 हज़ार एक्टिव यूजर भी हैं, तो सबसे पहले तो यार इन बंदों को इतना नॉलेज नहीं है, चैन नहीं है cricket betting के बारे में। इनको सिर्फ चैनल चलाने के बारे में नॉलेज है। बंदों को कैसे लेके आते हैं, पंटर को इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस कैसे करना है, मैनिपुलेट कैसे करना है, इन चीज़ों का इनको ज़्यादा पता है। जैसे आप लोगों ने बैटिंग में लॉस किया है, वैसे इन्होंने चैनल बनाने में इन्वेस्ट किया है, प्रमोशन वगैरह किए हैं, क्रॉस प्रमोशन या जगह जगह पे प्रमोट किया है चैनल को, तब जाके इनको बंदे मिले हैं।
और ये करते क्या है आपके साथ वो देखो। देखो सबसे पहले ये क्या करेंगे, आपको ना कोई लिमिट, आपके पैसे की वैल्यू नहीं करेंगे। मेन बात ये है, जो tipper आपके पैसे की वैल्यू नहीं करे उसको आप आज ही लेफ्ट कर दो। जो आपको ये ना समझाए लिमिट कैसे यूज़ करनी है या इतना लिमिट लेके आओ, वो डेली आपको मैच देंगे। उनको कोई मतलब नहीं है कितने रेट में पंटर ने खाया होगा, Loss cut हुआ है या नहीं हुआ है। अब मैनिपुलेशन इतना चलता है कि वो पचास पैसे की टीम कोई है और वो पोस्ट डाल देंगे कि ये टीम विन होगी, तीस पैसे में खाना, पचास पैसे में खाना, साठ पैसे में खाना है, जबकि दूसरी फेवरेट। अब ज़्यादातर वो टीम जीत तो वैसे ही जाएगी, दस में से सात आठ बार तो जीत ही जाएगी। तो लोगों को तो यही दिखेगा ना बाद में आके जब चैनल को चेक करेंगे कि बंदे की टीम पास हो रही है सात से आठ या छः टीम, उन उस चीज़ का वो बेनिफिट उठा उठाते हैं कि एक्यूरेसी हमारी सात है या आठ है, लेकिन उसने उसको ये नहीं पता जब बंदों को वो हरवाता है तो वो सीधा ये बोलता है ना चार लिमिट लिमिट यूज़ करो, पाँच लिमिट यूज़ करो, बस बंदों को उनकी एक्यूरेसी दिख जाती है सत्तर परसेंट है। और वही उनका मतलब मेन टारगेट होता है कि ये दिखाना है बंदों को, क्योंकि बंदे होते हैं नए और उनको नहीं पता होता ये इन सब बातों का। और फिर बड़ा चैनल देख के ज्वाइन कर ही लेते हैं, जैसे ठीक है कोई बात नहीं, कभी ना कभी की टिप देख ही लेंगे। टिप से कुछ नहीं होगा मेरे भाई, जो tipper आपको कुछ सिखा सकता है उसके साथ जुड़ के रहो। जो बंदा आठ दस साल फील्ड में रह लिया तो उसको गलतियों का तो पता है कम से कम क्या गलती है। और किसी भी चैनल में रहो तो देखो उसको पहले समझने की कोशिश करनी पड़ेगी आपको कि चैनल में चल क्या रहा है। देखो प्रमोशन वगैरह करते हैं बुकी बुकी का, उसकी कोई बात नहीं है, क्योंकि देखो वो मेहनत भी करते हैं चैनल वाले और वो आपके फ़ायदे के लिए करते हैं प्रमोशन, ताकि आप एक सही बुक पे जा सको। वरना अदरवाइज अदरवाइज़ अगर आप अपने लोकल में भी खेलोगे ना तो सबसे ज़्यादा लोकल में फ्रॉड होते हैं, और जो ये ऑनलाइन बुक है इनमें सबसे कम फ्रॉड है अगर सही बुक पे चले गए। ठीक है, अब कुछ पॉइंट लिख रखे हैं मैंने ताकि आप वीडियो भी शॉर्ट रहे और आपको समझ में भी सारी बातें आएँ। अब देखो, एक तो ये डेली जैकपॉट के चक्कर में डाल देंगे आपको, दस मैच में से इनको तीन या चार में आपको जैकपॉट दिलवा, दिलवाने के चक्कर में चार लिमिट पाँच लिमिट ऐसे बोल के लॉस करवाएंगे। आगे वाला मैच जब पास देंगे तो बोलेंगे पाँच लिमिट से प्ले करो, चार लिमिट से प्ले करो। यार जबकि पता है पंटर के पास इतना पैसा लाएगा कहाँ से वो, उसको मनी मैनेजमेंट नहीं समझाते कि इसी लिमिट को आप पार्ट में डिवाइड करके धीरे धीरे खेलो, या जो आपको कुछ समझा नहीं सकता तो उसकी टिप के लिए मत जाओ। ऐसा कोई tipper है भी नहीं जो सब सब कुछ पास करवा देगा। और जो वैल्यू बैट नहीं लेता ना और आपको बस सिर्फ एक्यूरेसी दिखा रहा है, तो वो भाई tipper नहीं है कोई। और जो बोलता है मेरे पास रिपोर्ट आई है, अब देखो आपको अच्छा tipper कैसे ढूंढ ढूंढोगे, how to find good tipper. सबसे पहले किसी चैनल को अगर आप ज्वाइन करो तो उसको 10-15 दिन एक मंथ तक वॉच करो। एक साथ ज़्यादा चैनल को ज्वाइन मत करो, पाँच छः चैनल को ज्वाइन कर लो, उनको रेगुलर देखते रहो, आपको खेलने की ज़रूरत थोड़ी है उन पर, उनको वॉच करो, फिर समझ में आएगा आपको एक चैनल बढ़िया कौन सा है। देखो क्या वो पोस्ट को डिलीट तो नहीं कर रहा है। अगर वो पोस्ट को ही डिलीट कर रहा है ना तो फिर बंदों बंदे को समझ जाओ आपको बेवकूफ़ बना रहा है यार। आपसे वो पैसे कमा रहा है प्रमोशन करके, आपको ही बेवकूफ़ बना रहा है। वो सिर्फ उनकी चैनल चलाने की टेक्निक है। फिर अब नॉन कटिंग प्ले करवाने के लिए बोलेगा, उन बंदों को बिल्कुल छोड़ दो जो non cutting, delete post, edit post, non cutting, जो एडिट पोस्ट करता है उसको भी छोड़ दो भाई। जहाँ से नॉलेज मिल रहा है या अपना जो मंथ का स्टेटमेंट दिखा रहा है या जो ओवरऑल प्रॉफिट में रहता है, ये उसी बंदे को फॉलो करो। और उसका यूट्यूब पे भी चैनल होना चाहिए, यूट्यूब पर भी वीडियो डाले वो रेगुलर, ताकि आपको समझ में आए कि इसकी प्रेडिक्शन और एनालिसिस कैसी है, किस बेस पे बातें करता है बंदा। अब मैंने एमएलसी क्रिकेट लीग का वीडियो डाला था, दस मैच हो चुके थे उसके बाद डाल डा, डाला था और साफ ये बोला था कि अब ये लीग ज़बरदस्त जैकपॉट लीग होगी। नेक्स्ट चार मैचेज में ही तीन मैचेज यानी ग्यारह नंबर, बारह नंबर और चौदह नंबर, तीनों मैच, चार मैच में से तीन मैच दस दस पैसे के उड़े हैं और बाकी तो पूरी लीग ही वो जैकपॉट थी। इंडिया और वेस्ट इंडीज़ की जब वनडे पहला शुरू हुआ था उस दिन बोल दिया था कि इस सीरीज़ में दो मैच वेस्ट इंडीज़ जीतेगी और एक जीत चुकी है सेकंड वनडे, जबकि पहला वनडे इतनी बुरी तरीके से आ रही थी। तो ये सब आपको देखना पड़ेगा कि वो पहले प्रेडिक्शन कैसी कर रहा है। अब सिर्फ उसकी पुरानी पोस्ट को देख के अगर अंदाज़ा लगाओगे ना तो वो पोस्ट पे व्यूज़ भी बढ़वा लेते हैं, पोस्ट को एडिट एडिट भी कर देते हैं और वो पचास पैसे की टीम विन बोल देंगे आपको। आपको याद थोड़ी रहेगा कि ये पचास पैसे से सीधी विन हुई थी या कैसे हुई थी, जब पंद्रह दिन पुरानी पोस्ट देखोगे तब। ठीक है मेरे भाई, अब इसके बाद आप खुद को डिसाइड करना है, आप खुद समझदार हो, अपने पैसे की वैल्यू आप नहीं करोगे तो कोई नहीं करेगा, tipper भी नहीं करेगा, बुकी भी नहीं करेगा। अब इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये एशिया के जो देश हैं इसमें पंटर सबसे कम नॉलेज रखता है, इसलिए इनको tipper भी ऐसे ही मिलते हैं, क्योंकि ये सिर्फ चैनल में इधर से उधर इनको भेजते रहते हैं, प्रमोशन करते रहते हैं। इनका इनको कोई tipper को कोई cricket का नॉलेज होता नहीं है और पंटर को कुछ ना कुछ अगर सीखने को नहीं मिलेगा तो वो आगे बढ़ ही नहीं पाएगा। और इनसे तो कुछ सीखने को भी नहीं मिलता है और tipper की तो टिप से भी है ना भाई, आप कंफ्यूज ही हो जाओगे, आपने खुद की प्रेडिक्शन लगा रखी होगी वो भी ख़राब हो जाएगी।
आंख बंद करके किसी पे विश्वास मत करो मेरा भाई। अपना हार्ड अर्न मनी है अपने घर वालों का या आपका, उसकी वैल्यू करो। और मेरे चैनल पे आप अगर ज्वाइन होगे तो यही बोल रहा हूँ, अगर बैटिंग नहीं करते तो मत ज्वाइन होना। अगर बैटिंग करते हो और करते रहना चाहते हो, आपकी पर्सनल चॉइस है, ज्वाइन हो जाओ। पाँच दस दिन पंद्रह दिन आराम से काम देखो, उसमें कोई आपको ये ज़रूरी नहीं है आपको बैट ही करनी है। वहाँ से नॉलेज लो, चाहे मेरी टिप पे मत खेलो, लेकिन जो मैं बता रहा हूँ इन चीज़ों को सीख लो। टेलीग्राम पे ज्वाइन रहोगे तो टाइम टू टाइम वीडियोज का भी पता लगता रहेगा और टिप कैसी दे रहा हूँ वो भी पता लग जाएगा। ये मत सोचना अभी नया चैनल शुरू किया है चालीस पचास बंदे, तो ये मत सोचना कि छोटा चैनल है इसको क्या पता होगा। भाई चैनल अगर चाहें तो दो पाँच दस हज़ार रुपये में सब्सक्राइबर बढ़वा लो, लेकिन वो काम नहीं चाहिए। चाहे मेरे को दस बंदे देखो भाई, जो मेरे को नॉलेज है वो देना चाहता हूँ। और बाकी अगर tipper ही बनना होता है, tipper नहीं हूँ भाई मैं, सिर्फ पंटर हूँ। और ना मैं ये बोल रहा कि सभी मैचेस में पास दे दूँगा। हाँ, कुछ ऐसी ट्रिक्स और टिप्स हैं जिसके बेस पे आपका Loss cut हो जाएगा, कुछ मैचेस आपकी टीम विन हो जाएगी, कभी लॉस भी हो जाएगा। लेकिन ओवरऑल आप एक सपोज करो, अगर आप एक लाख रुपए से खेलते हो, दस लिमिट में आपने डिवाइड कर लिया, एक मंथ का टारगेट बना लिया। अब आपने, मैंने पाँच पाँच सेट के पाँच चार मैच करवाए, पाँच सेट का जो प्लान किया मैंने, ये मानो एक मंथ में चार पाँच सेट के प्लान किए तो बीस मैचेस हो गए। उन बीस मैचेज में आप ये मानो हर पाँच मैच पे अगर डेढ़ लिमिट भी प्लस होते हो, दो का भी छोड़ो, डेढ़ लिमिट भी प्लस होते हो, तो मंथ के छः लिमिट प्लस होते हो। छः लिमिट का मतलब ये है एक लाख रुपए रख के बैठे हो तो साठ हज़ार रुपये मंथ के प्लस हुए हो। और अब ये अगर अमाउंट आपको कम लग रहा है तो इस बिज़नेस को आज ही बंद कर देना। भगवान कसम खा के कह रहा हूँ, अगर दस हज़ार से एक लाख करने वाली टेक्निक पे चलोगे तो बैटिंग स्टाइल एकदम बेकार है। कभी प्लस हो भी जाओगे, दस हज़ार से एक लाख भी हो, हो जाएंगे, लेकिन वो सही तरीका नहीं है मेरे भाई। अगर लंबे टाइम में खेलना चाहते हो, इस फील्ड में सर्वाइव करना चाहते हो, तो इन नियम को आपको, रूल्स को अपनाना पड़ेगा, तभी आगे बढ़ पाओगे। ये इसके बाहर नहीं है गेम की, सिर्फ आपको ये पता लग जाएगा कौन जीतेगा कौन हारेगा, वो पता लग भी जाएगा तो भी आप प्लस होना एक अलग चीज़ है, प्लस होने के बाद पैसे को संभालना एक अलग चीज़ है। और ये सब बातें अगर आप नहीं समझोगे, सिर्फ इसी चक्कर में रहोगे cricket का आज मैच कौन दे दे जीतेगा, मेरे को टिप मिल जाए, तो भाई कितने दिन टिप पे खेल लोगे और कितने दिन वो सही करवा देगा। जिस दिन लॉस होगा उस दिन तो फिर लॉस भी होगा और इतना बड़ा हो जाएगा कि वो बोलेगा पाँच लिमिट और आप पाँच लिमिट लगाओगे।
ठीक है ना मेरे भाई? तो खुद के पैसे की वैल्यू करो और सोच समझ के बैटिंग करो। अगर ये ऐसे इतना ही आसान बिजनेस होता तो भाई सारी दुनिया इसी में पैसे कमाती। खुद की ज़िंदगी को बनाओ पहले, उसके बाद अगर इस फील्ड में इंटरेस्ट है तो एक प्लानिंग के साथ बैकअप लेके आओ, उसके बाद आप बुकी को बीट भी कर सकते हो, पैसे भी बना सकते हो। और Loss cover करने के चक्कर में तो ज़्यादातर पंटर इस मार्केट में फंसा हुआ है मेरे भाई। अगर आप किसी से बात करके देखोगे, मैंने तो हज़ारों बंदों से पर्सनल बात की है, तो नाइन्टी नब्बे परसेंट बंदों ने मेरे को ये बोला है भाई अगर मेरा इस फील्ड में Loss cover हो गया तो इसकी तरफ मुड़ के नहीं देखूंगा मैं दोबारा, क्योंकि बंदों की लाइफ हो ख़राब हो रखी है यार। तो इस चीज़ को सीरियस लो, रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ खेलो। और जो नहीं खेलता है वो ये वीडियोस देख के इम्प्रेस मत होना, इन्फ्लुएंस मत होना, वो खेलना स्टार्ट मत करना। कोई क्वेश्चन हो तो दोस्तों आके टेलीग्राम से, टेलीग्राम पे मेरे से बात करो, क्या प्रॉब्लम आ रही है आपको, क्या गलती की आपने, जो आपका सजेशन है वो भी बताओ, या कोई अभी प्रॉब्लम आ रही है, कंट्रोल नहीं हो रहा खेलने में, पेशेंस नहीं है, या जो भी बात है आके बात करो, ताकि किसी बंदे को सुनोगे समझोगे तो आपकी लाइफ में भी फ़र्क पड़ेगा। और उन चीज़ों की अप्लाई नहीं करोगे ना तो फिर उन चीज़ों को सुनने अकेले से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बात करो अगर कोई प्रॉब्लम है तो, और कमेंट कर दो, लाइक कर दो वीडियो को, ताकि और भी बंदों के पास वीडियो पहुंचे। और टेलीग्राम का फ्रॉड तो आपको बता दिया मेरे भाई, tipper को अच्छे को ढूंढ लो ताकि उससे कुछ सीखते रहो। मैं ये नहीं कह रहा उसकी बैट फॉलो करो, उसका आठ दस पाँच साल का जो भी एक्सपीरियंस है वो ले लो आप, ताकि आपको पाँच साल इस फील्ड में धक्के न खाने पड़े। उसके साथ रह के एक साल छः महीने में आप सब कुछ सीख जाओगे। फिर छोटा छोटा खेलना शुरू करोगे ना तो खुद के एक्सपीरियंस से आप सब कुछ कैच कर लोगे। चलो दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबा हो गया। Okay, good bye, take care. कोई सवाल हो तो मेरे पास कमेंट कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, टेलीग्राम को चैनल को ज्वाइन कर लोगे तो वहाँ पे आपको सारी वीडियोज़ आ जाएंगी नॉलेज की, जो भी वीडियोज़ बना रहा हूँ। और अभी तो आगे इतनी वीडियोज़ आएंगी आपको पता भी नहीं है इस फील्ड के बारे में, उन बातों के ऊपर भी वीडियोज़ बना के दूंगा। फिक्सिंग कैसे होती है सब पता लग जाएगा आपको। लेकिन मेन चीज़ ये ना, अपने को ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है cricket betting को, जितना सिंपल रखेंगे उतना अच्छा रहेगा। इसके अंदर जितना घुसते जाएंगे उतने ही एक सवाल क्लियर होगा तो चार सवाल खड़े हो जाएंगे। इसलिए एक सेफ और एक मतलब अच्छा बैटिंग पैटर्न बनाओ, उसके ऊपर ही खेलो। ज़्यादा इसको कॉम्प्ली हर और मतलब लॉस और प्रॉफिट को समझना पड़ेगा। प्रॉफिट देख के आप डरोगे तो इस फील्ड में नहीं रुक पाओगे। चलिए दोस्तों, ठीक है, ओके, thank you.